हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं A Letter to God का MCQ क्वेश्चन, ठीक है, यानी बहुविकल्पी प्रश्न। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं, When did the rain began to fall, यानी बारिश कब प्रारंभ हुई थी। बारिश कब प्रारंभ हुई थी? तो आपके सामने चार विकल्प दिया रहेगा, जो आपका ऑप्शन सही होगा वो अपने ओ एम आर सीट पर काला करना होगा, ठीक है। तो चलिए इसमें देखते हैं, स्टोरी पढ़े थे हम लोग अच्छे से आप लोग, तो क्या होगा इसका, ड्यूरिंग the मील, यानी भोजन करने के दौरान बारिश प्रारंभ हुआ था, ठीक है। यदि आप स्टोरी को अच्छे से हिंदी में जानते होंगे उसकी कहानी के, तो आप अच्छे से आंसर कोई भी दे सकते हैं आप ट्रांसलेट का अनुवाद करके, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Who predicted about the rain, यानी बारिश के बारे में भविष्यवाणी किसने की थी? बारिश के बारे में भविष्यवाणी लेंचो ने की थी, तो आपका ऑप्शन इसमें करेक्ट सी हो जाएगा, ठीक है। तो आपका सी आंसर हो जाएगा। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तीसरा नंबर क्वेश्चन आपका है, What could be seen approaching in the north east, यानी उत्तर पूर्व दिशा से आता हुआ क्या देखा जा सकता था? काले बादल देखे जा सकते थे, तो आपको ऑप्शन में वही ढूंढना है। देखिए डार्क क्लाउड्स, यानी आपका ऑप्शन ए हो जाएगा, तो आपको आंसर ए में काला कर देना होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। Why did Lencho go out, Lencho बाहर क्यों गया? लेंचो बाहर अपने शरीर पे वर्षा की बूंदों का अनुभव करने के लिए गया था ना, तो आपका ऑप्शन ए इसमें करेक्ट है आपका, ठीक है। तो इस तरह से आपको फटाफट से ध्यान से पढ़ना है, उसके बाद आंसर को फिल कर देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं पाँच नंबर, हो With what the rain drops had been compared, यानी बारिश की बूंदों की तुलना किससे की गई? सिल्वर कॉइन्स यानी चांदी के सिक्कों से किया गया था, तो आपका ऑप्शन यही होगा करेक्ट ए। तो क्या हो जाएगा आपको, सिल्वर कॉइन्स। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला आपका क्वेश्चन है, Why did the postmaster decide to answer the letter, यानी जो पोस्टमास्टर था वो उत्तर का मतलब पत्र का उत्तर देने का निश्चय क्यों किया? पत्र का उत्तर देने का निश्चय क्यों किया वो? तो हम लोग स्टोरी में पढ़े थे कि पत्र का उत्तर देने का निश्चय इसलिए वो किया था कि जो लेंचो का आस्था था भगवान में उसको जारी रखने के लिए, ठीक है। तो टू प्रसव, टू प्रसव मतलब होता है बनाए रखना, ठीक है। To preserve Lencho's faith in God, आपका ऑप्शन ये सी हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन है आपका, सेवन नंबर क्वेश्चन है, What else did the reply demanded apart from goodwill ink and paper, यानी दया भाव और स्याही कागज के अतिरिक्त पत्र में क्या जवाब मांग की थी? तो पत्र में क्या मांग किया गया था? पैसे की मांग किया गया था, तो आपका मनी हो जाएगा, ठीक है, बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए एट नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एट नंबर क्वेश्चन बहुत आसान है, यानी how much money was the postmaster able to arrange, यानी पोस्ट मास्टर था कितने पैसों की व्यवस्था कर पाए थे, ठीक है। तो सत्तर पीसोज की व्यवस्था कर पाए थे। कितना का मांग किया गया था? सौ का, तो केवल सत्तर पीसोज ही वो व्यवस्था कर पाए थे। चलिए नाइन नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं।
How did the post master help Lencho, यानी कि पोस्ट मास्टर ने लेंचो की मदद कैसे की। तो देखिए विकल्प देखते हैं जब भी आप, तो आपका बोथ वाला रहता है तो उसको ध्यान से पढ़ना चाहिए, ठीक है। हो सकता है दो भी ऑप्शन सही होता है किसी का। तो देखिए पहला ऑप्शन आपका है he helped Lencho by collecting money from his employees, यानी कि वो उसने मदद किया लेंचो की अपने एम्प्लॉय से पैसे इकट्ठा करके, ये भी सही है क्योंकि पैसा सबसे मांगा था, वो बोला था पोस्ट मास्टर। उसके बाद he helped by give his part of salary, यानी अपने ही सैलरी का एक हिस्सा दान दिया था वो भी, यानी दोनों ऑप्शन सही इसमें है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा, डी करेक्ट हो जाएगा, डी वाला, बोथ ए एंड बी। तो आपके ऑप्शन ओ एम आर में होगा ए बी सी डी, तो डी वाले को काला करना होगा, ठीक है। तो हो सकता है आपका नंबरिंग चेंज हो जाए इधर उधर ए बी सी, तो आपको ऑप्शन ध्यान से देख लेना है। मेरे में ऑप्शन डी है तो उसमें आपका ऑप्शन ए भी हो सकता है बोथ में, ठीक है। तो उस चीज़ को ध्यान देना है, को ऑप्शन को रटना नहीं है, बस क्वेश्चन के भाव को समझना है, ठीक है। चलिए, who was determined to complete his resolution, ठीक है, यानी वह अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए कौन दृढ़ निश्चय था, यानी अपनी प्रतिज्ञा को पूरा करने के लिए कौन दृढ़ निश्चय था। तो हम लोग जानते थे जब लेटर मिला था पोस्ट मास्टर को तो उसने दृढ़ निश्चय किया कि मैं उसका पत्र का जवाब दूंगा ताकि भगवान पर विश्वास उसका न उठे, ठीक है। तो आपका ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें, post master, post master, the post master आपका सही हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, इलेवन नंबर क्वेश्चन है, what did Lencho's second letter included, यानी कि लेंचो के दूसरे पत्र में क्या सम्मिलित था, जो मेन इसका उद्देश्य क्या था, क्या सम्मिलित था। तो पहले पढ़ लीजिए, details of his problems, description of the post office, belief of being looted, list of further demands, यानी लिस्ट ऑफ फर्दर डिमांड्स आपका करेक्ट होगा क्योंकि जो डिमांड्स उसका मांग था, फर्दर मतलब होता है आगे, यानी आगे की मांग की सूची थी उसमें, यानी सत्तर फीसद उसको पैसा मिल गया था, तीस सूची के बारे में मांग किया था वो, ठीक है। तो आपका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन आपका है, बारह नंबर क्वेश्चन है आपका, the post master opened the letter expecting it to, यानी पोस्ट मास्टर ने पत्र डॉट डॉट की उम्मीद से खोला, मतलब कि किस उम्मीद से खोला वो पोस्ट मास्टर। जब दोबारा लेंचो जाता है पोस्ट ऑफिस में लेटर देता है, तो जब फिर जाता है वो पोस्ट मास्टर देखने के लिए कि लेटर में क्या लिखा होगा, तो किस उम्मीद, उसका क्या उम्मीद था, तो उसका उम्मीद यही था कि ज़रूर लेंचो ने भगवान को धन्यवाद दिया होगा, लेकिन लेंचो ने तो दूसरा आरोप लगाया था, ठीक है। तो ये आपका क्या होगा, ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा, बी फुल थैंक्स गॉड। इस उम्मीद से उसने लेटर खोला पोस्ट मास्टर ने कि धन्यवाद दिया होगा, लेकिन वो तो आरोप लगा दिया था।
तेरह नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। तेरह नंबर क्वेश्चन आपका है, What did Lencho ask for in his second letter, यानी लेंचो ने दूसरे पत्र में क्या मांगा था? जब दूसरा पत्र भेजा था तो क्या मांगा था वो, क्या क्या बोला था उसमें? बोला था कि remaining amount and not send it email by mail, ठीक है, यानी जो मेरा शेष अमाउंट है उसको भेज दीजिए। कैसे भेजना है? बोला है कि नॉट इट बाय मेल, यानी डाक द्वारा मत भेजें। आपका ये ऑप्शन करेक्ट होगा, ठीक है, यानी सही होगा। देखिए इसमें ये भी है लेकिन इसमें नॉट नहीं लगाया गया है, ठीक है। तो ऑप्शन को ध्यान से पढ़ना है बारीकी से, तब आंसर देना है, नहीं तो एक बार काला कर देंगे तो फिर दूसरा फिर नहीं होगा, वो गलत माना जाएगा। चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन आपका है, What did Lencho think of the post office employees, यानी कि लेंचो पोस्ट ऑफिस के कर्मचारियों के बारे में क्या सोचा था? उसने सोचा था कि ये बेईमानों का दल है यार, ठीक है, यानी बंच ऑफ क्रुक्स, इसको बोलते हैं बेईमानों का दल, यानी बदमाशों का झुंड, समूह, ठीक है। तो आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का, पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, Why did Lencho ask the God not to send the money through mail, यानी कि लेंचो ने भगवान से डाक द्वारा पैसा न भेजने के लिए क्यों कहा था? तो पहले इसका हिंदी आप दिमाग में बैठा लिए तुरंत, क्या बोला था वो? उसने इसलिए बोला था कि इसमें जो कर्मचारी हैं वो क्या है, सब चोर हैं, उसी ने पैसा चुरा लिया है, इसलिए सोचा कि वो डायरेक्ट अपने यहाँ पैसा मंगा ले हम। तो आपका ऑप्शन देख लीजिए इसमें कौन है, आपका ऑप्शन बी हो जाएगा करेक्ट। ही थॉट, उसने सोचा the post office employees had stolen it, यानी कि पोस्ट ऑफिस के कर्मचारी इसे चुरा लिए हैं, उसने यही सोचा था, इसलिए भगवान से डाक द्वारा पैसा ना भेजने के लिए कहा गया था। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में, धन्यवाद।